तो धर्म और अध्यात्म की नगरी काशी एक मिनी इंडिया की तस्वीर भी पेश करती है जहां सर्व धर्म संभाव की जलक दिखने को मिलती है एक तरफ गंटों और घडियालों की आवास तो दूसरी और मस्जितों से गूंचती नमास और गिर्जागरों में कोरल की गीत संदेश देता एक ऐसा चर्च भी है जहां कि दिवारे भी गीता का संदेश दिया करती हैं कासी वाश्री इसे अनुखा चर्च कहते हैं कि रिपोर्ट देखे गंगा किनारे बसा शहर बनारस मीनी इंडिया की वो तस्वीर दिखाता है जहां सभी धर्म और संबरदाए के लोग बसते हैं काश्री सभी धर्मों का केंदर बिंदू है इन्ही तस्वीरों में एक खुबसूरत तस्वीर है वारांटसी के केंटिमेंट में बना सेंट मेरी कैथरिडल चर्च जिसका इतिहाद सालों पुराना है कि लेकिन ये चर्च पूर्तिया भारती संस्कृति की झलक को दर्शाता है इस चर्च की भारती संस्कृति से जोड़ते हुए इसका निचला हिस्सा अश्च गमल के फूल के आकार का बनाया गया है यानि भारती वास्तुकला में इसे अश्च कोणीय कहा जाता है कमल पूर् का संदेश शामिल है यहीं नहीं इस चर्च में जहां वाइबल के संदेश लिखे हैं तो वहीं गीता के श्लोग भी संस्क्रित में बड़े बड़े टीतल के धातू से बने अक्षरों से उकेरे गए हैं इस चर्च को जाने माने पंडित आर्केटेक्ट ट्रिश मैनन और अपनी रचनात्मक का और भारतियता के लिए जाने जाने वाले आर्टिस्ट जोती शाही डिजाइन किया था यह चर्च सर्व धर्म के लोगों को एकता के एक सूत में बने रहने का संदेश देता है जो इंसान को इंसान समझे काश्री जैसा नगर जो सभी धर्मों का केंद्र बिंदू है हमारे पूर्वजू ने ऐसा सोचा कि एक ऐसा मंदिर बने जो सब के दिल को भाई ये भारती वास्तु शास्त्र के मंडला कॉंसेप्ट पर बना है जहां गुरु बैटकर सिक्षा देते हैं वास्तु में पगोडा भी शामिल है चर्च के आसपास के वातावरण में हरियाली और शान्ती है अहिंसा से प्रेडित है चर्च के इस खासित को देखने सभी वर के लोग यहां खिचे चले आते हैं फिर चाहें वो मुस्लिम हो या हिंदू यह पहला चर्च होगा जहां करोल के साथ साथ हरहर महादेव के जयकारे भी लगाय जाते हैं यहां आने वाले लोग भी यही मानते हैं कि यह चर्च इसा मसी के उन्ही संदेशों को दर्शाता है जिन में उन्होंने कहा है कि ईश्वर एक है विरो रिपोर्ट जन्तन्तर टीवी खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जन्तन्तर टीवी एड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट